Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ PRIYANKA. सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Elle18 colour pop matte lipstick की lip swatches. जितने सारे भी lipstick मेरे पास है Elle18 की matte colour pop matte lipstick, वो सारे ही कलर मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वैसे तो मैंने इन सारी lipstick की इंडिविजुअल रिव्यू आपके साथ शेयर किया ही है, आपने अगर नहीं देखा है तो आप जाके चेक कर सकते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप इस वीडियो में आपको सारे ही शेड देखने को मिल जाएंगे जितने भी मेरे पास है। एंड चलिए मैं वन बाय वन आपके साथ lip swatches जो है वो मैं शेयर करती हूँ एंड साथ ही साथ हैंड स्वॉचेस भी आप देख लीजिएगा। एंड ये जो colour pop matte lipstick है ये कुछ इस तरीके से ही पैकेजिंग के साथ आती है। इसका प्राइस हंड्रेड रुपीज़ है। ये lipstick आप आ, मैं आज आपके साथ जितने सारे सारे भी शेड आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ, ये सारे शेड आप नायका से परचेस कर सकती हैं। कुछ तो मैंने और ऑफलाइन परचेस किया था, लेकिन आ, आ, बहुत सारे शेड मैंने नायका से भी परचेस किए हैं, तो आपको मिल जाएंगे। एंड हंड्रेड रुपीज़ के अंदर आप हंड्रेड रुपीज़ पे ही आपको मिल जाएंगे। कभी कभी डिस्काउंट पे आपको आ, मिल सकते हैं, नाइन्टी फाइव या नाइन्टी फोर रुपीज़ में आपको मिल जाए जा सकते हैं। टीनेजर के लिए बहुत ही अच्छी lipstick है। मैट प्रॉपर तो मैं मैट नहीं बोलूँगी, सेमी matte lipstick है, लेकिन उतना ज़्यादा ग्लॉसी lipstick नहीं है। अभी Elle18 की जो colour pop matte lipstick आती हैं वो अच्छा क्वालिटी इनका हो गया है, एकदम ही सेमी मैट टेक्सचर में है। मैट एकदम नहीं है लेकिन सेमी मैट टेक्सचर है। ओके, एंड जैसे तो पहले बहुत ज़्यादा ग्लॉसी टेक्सचर में ये आते थे, लेकिन अभी सेमी मैट इसका टेक्सचर हो गया है। हंड्रेड रुपीज़ एक एक lipstick का प्राइस है। एंड ये कोई कार्डबोर्ड बॉक्स के साथ नहीं आती है, इनका पैकेजिंग इस तरीके से ही है। एक डॉल का पिक्चर दिया गया है। Elle18 colour pop matte lipstick आप देख सकते हैं। सो ब्यूटीफुल है। यहाँ पे आपको नेम एंड नंबर देखने को मिल जाएंगे दोनों साइड हर एक lipstick पे। तो चलिए मैं फटाफट आपके साथ lip swatches शेयर करती हूँ, हैंड स्वॉचेस शेयर करती हूँ। एंजॉय कीजिए वीडियो को, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। कौन कौन सी शेड मेरे पास है एंड मेरे फेवरेट कौन सी शेड है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो, दोस्तों मैं आपके साथ 11 शेड शेयर करने वाली हूँ Elle18 colour pop matte lipstick की। एंड ये आपको नायका पे मिल जाएगी एंड इसका प्राइस है हंड्रेड रुपीज़। तो फर्स्ट शेड मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पिंक कर्व। एंड आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल पिंक कलर है। ये एक रेडिश अंडरटोन पे पिंक शेड है। एंड थोड़ा सा ऑयली टेक्सचर में आता है, लेकिन थोड़ी देर बाद ये सेमी मैट में कन्वर्ट हो जाती हैं। एंड अगर आपको elle18 की कोई भी lipstick थोड़ा सा ऑयली लगती है तो आप इसे एकदम पाउडर मैट कर सकते हैं पाउडर से, मैं तो कर लेती हूँ। एंड अभी बहुत सारे matte lipstick elle18 की है जो एकदम ही पाउडर मैट में आती है, तो वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अभी इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा हो गया है, ये आप इजीली रिमूव कर सकते हैं, इजीली टचअप कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट जो शेड मैं शेयर कर रही हूँ वो है maron silk. ये एकदम पाउडर मैट कलर है, maron silk एंड बहुत ही ब्यूटीफुल बोल्ड शेड है maron silk एंड बहुत ही अच्छा मैट फिनिश देती है। ये आपको नायका पे मिल जाएगा, बहुत ही खूबसूरत शेड है, ठीक है। एंड कुछ तो मैंने नायका से लिया था, कुछ तो मैंने ऑफलाइन लिया था, ठीक है, लेकिन आपको नायका पे मिल जाएगा, आप ऑफलाइन भी खरीद सकते हैं elle18 की colour pop matte lipstick को। एंड uh, उसके बाद जो नेक्स्ट शेड मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है Belgian brown एंड ये एक कोको शेड है, एकदम ही ब्राउन शेड है इसकी। एंड ये मैं उतना तो यूज़ नहीं करती, कभी-कभी यूज़ करती हूँ, वो भी लाइट कलर के साथ थोड़ा सा मिक्सड एंड मैच करके। ये बहुत ही ज़्यादा ब्राउन शेड में है, एकदम कोको शेड आप बोल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ऑयली है। ओके एंड नेक्स्ट जो शेड मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये है ब्राउन ginger. बहुत ही फेवरेट शेड है ये मेरी ब्राउन ginger, एकदम ही ऑरेंजिश ब्राउन कलर में है ये बुलेट एंड इतना सुंदर लगता है ना डे टाइम पे ये कलर बहुत अच्छा लगता है, विंग्ड लाइनर एंड ये कलर। एंड अगर आप कोई भी makeup भी ना कर रहे हैं तो ये शेड आप यूज़ कर सकते हैं। ब्राउन ginger बहुत सुंदर ऑरेंजिश ब्राउन शेड है जो कि मेरी फेवरेट है। एंड उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Shade almond butter and ये कलर एकदम कूल टोन ब्राउन कलर है जो कि बहुत सुंदर लगता है हर एक स्किन टोन पे, एकदम न्यूड शेड है ये, जो कि डे टाइम नाइट टाइम आप इसे यूज़ कर सकते हैं as a nude colour and matte finish ही देता है ये, इतना भी ऑयली नहीं है, ठीक है। एंड अभी elle18 की जो colour pop matte lipstick है इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो गई है, बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में है, आप इसे ज़रूर से परचेज़ करें। एंड आप देख सकते हैं आ, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा रिमूव करने की कोशिश किया तो रिमूव बहुत ज़्यादा हुआ है, लेकिन लिप्स पे रह गया है थोड़ा सा। एंड उसके बाद जो शेड है वो है mauve date and beautiful purplish rosy shade है ये मॉव डेट। पिंक साड़ी या तो फिर आप इसी कलर की ड्रेस पहन रहे हैं जैसे कि मैंने आज पहना है, उसके साथ भी अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा। बेबी पिंक कलर की ड्रेस के साथ भी इस तरीके का शेड बहुत अच्छे लगते हैं mauve date and every day sort of shade है, बहुत ही ब्यूटीफुल मैट फिनिश देती है।
एंड उसके बाद है टैन न्यूड, ये मेरी फेवरेट है, एवरी डे वाला lipstick है tan nude. And tan nude मैं बहुत यूज़ करती हूँ क्योंकि ये तो मेरी मतलब बैग में पड़ी रहती हैं टैन न्यूड जो शेड है, क्योंकि ये इतना लाइट कलर है, लाइट पिंकिश शेड में है, हिंट ऑफ ब्राउन है, जो कि बहुत अच्छा लगता है। एंड न्यूड makeup के साथ आप अगर इसे यूज़ करते हैं, नो makeup makeup लुक में अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती हैं। बहुत सुंदर शेड है टैन न्यूड, मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी। एंड उसके बाद मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पीच Impact, जो कि पीचिश अंडरटोन पे है, पीच Impact आप देख सकते हैं। एंड इसे अगर आप थोड़ा सा ब्राउन लिप लाइनर के साथ बेयर करते हैं तो और अच्छा लगेगा। पीच Impact बहुत ब्यूटीफुल पीची अंडरटोन पे कलर है। अगर आपको पीची शेड पसंद है तो आप ले सकते हैं, डे टाइम के लिए बहुत ब्यूटीफुल लगता है ये कलर। इसके साथ पीच कलर का आई शेडो यूज़ कीजिएगा, पीच कलर का ब्लश यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। एंड उसके बाद है पिंक stylist, जो कि ब्यूटीफुल पिंकिश कलर है ये। ये एग्जैक्टली पिंक कलर है, हल्का सा ब्राउन हिंट है इसमें, जो कि आप इसे एज अ न्यूड पिंक भी बोल सकते हैं। ऑफिस गोइंग गर्ल के लिए परफेक्ट शेड है tan nude, peach impact and pink stylist. ये तीनों शेड ऑफिस गोइंग गर्ल अगर आप हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं एवरी डे के लिए। एंड उसके बाद जो शेड है, ये शेड आप लोगों ने बहुत पसंद किया था, nude fix lipstick. And इन सारी lipstick की इंडिविजुअल रिव्यू भी मैंने किया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके चेक कर सकते हैं। एंड अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो में ही आपको सारे शेड देखने को मिल गए होंगे, जो कि मेरे पास जो जो शेड है। एंड ये है nude fix, जो कि एकदम लाइट ब्राउन कलर में है एंड बहुत ही ऐशी टोन ब्राउन कलर है ये। ब्यूटीफुल शेड है। अगर आप एवरी डे सॉर्ट ऑफ कोई कलर चाहते हैं, ऑफिस गोइंग गर्ल के लिए तो और भी अच्छा शेड है, लेकिन थोड़ा सा ऑयली है, आप इसे पाउडर मैट कर लीजिएगा तो और अच्छा लगेगा, लॉन्ग लास्टिंग भी हो जाएगा। एंड उसके बाद जो शेड है वो है मेरी फेवरेट अभी के, वो है रोज़ न्यूड। ये एकदम ही मैट फिनिश देता है। सो रोज़ न्यूड जो शेड है वो बहुत ही कमाल का शेड है, थोड़ा सा पर्पलिश हिंट है इसमें, ब्राउन टोन है एंड बहुत अच्छा है। एंड अभी का जो matte lipstick है थोड़ा सा मैट फिनिश देता है Elle18 की कलर पॉप पे, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। पहले की lipstick ना थोड़ा सा ऑयली हुआ करता था, तो ये सारी lipstick जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है, आप ले सकते हैं दोस्तों, बहुत ही सुंदर शेड है।
तो आपने देखा कि ये lipstick कैसी है, तो आप आ, सारे ही शेड ले सकते हैं। मैं आ, मतलब इतनी अफोर्डेबल प्राइस है तो आपके पास तो सारे ही शेड होने चाहिए, ऑल शेड। एंड जो भी मैंने आपके साथ शेड शेयर किया है ये आ, सारे ही शेड बहुत ही आ, अच्छा है क्योंकि हर एक ड्रेस के साथ, हर एक साड़ी के साथ आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। एंड ये तो अभी सेमी मैट टेक्सचर में ही आती है, मैट लगती है बहुत ज़्यादा, लेकिन थोड़ा सा हल्का सा ये सेमी मैट टेक्सचर में है तो ये अच्छा होता है लिप्स के लिए। एंड इसे आप एवरीडे के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी शेड। एंड elle18 की lipstick किस किस को पसंद है वो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। एंड वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर से करके जाइएगा। And please subscribe to my YouTube channel and bell icon को ज़रूर से हिट करके रखिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय। एंड ये सारे ही शेड मैं आपको रिकमेंड करूँगी एंड आपके ऊपर है कि आप कौन सा शेड लेंगे। न्यूड में आप सभी ले सकते हैं एंड ख़ास करके tan nude, nude fix and rose nude बहुत ही ब्यूटीफुल शेड है। Almond butter बहुत ब्यूटीफुल शेड है, ब्राउन ginger बहुत ब्यूटीफुल शेड है, बहुत सुंदर। एंड अभी जो मैंने कलर लगाया है वो है mauve date, ये भी ब्यूटीफुल शेड है। तो सारे ही शेड ऑसम है, ब्यूटी आप ले सकते हैं एंड ऑसम शेड है, सारे ही ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल शेड है। एंड एवरीडे के लिए आप ले सकते हैं, अफोर्डेबल है। तो अच्छा लगा है वीडियो तो एक लाइक ज़रूर से करके जाइएगा दोस्तों। And please subscribe to my YouTube channel and खुश रहिए, बाय बाय।